1200 किलो का था शहाजहान का मयुरासन मोगल कल में शहाजहान के बड़े बड़े शौप थे शहाजहान को बड़े बड़े इमारत और वस्तुवे बनाने का शौप था आगरा में स्थित ताज महल और दिल्ली में का लाल किल्ला शहाजहान की ही देन है उसी में से एक था, मयुरासन यह मयुरासन बारा सो किलो सोने से बना हुआ था यह आसन बनाने के लिए उस वक्त दो दशमलब नौ करोर रूपे खर्चाया था अब्दुल हमीद लाहोरी लिखित बादशा नामा में इस किताब में इस आसन का वर्नन मिलता है बेबादल खान नाम के एक व्यक्ति ने इस मयुरासन को बारा सो किलो सोने से बनाया था यह मयुरासन बनाने के लिए उसे साथ साल का समय लगा था नादिरेशाह ने 1749 में भारत पर आक्रमंग करके भारत को पूरी तरह से लूट मार की और इसी लूट मार में शाहजहान का सबसे किमती और मूल्यवान चीज यानि के मयुरासन अपने साथ परशिया ले गया और वहाँ पर इसे तोव गिया जब शाहजहान को मुगल शाहसन का बादशा गोशित किया तब उसे नजराने में बहुत नायब चीजे भेट में दी गई थी जैसे की हाथ ती घोरे तलवार जैसे बेश किमती रत्न दिये गए थे इफोपिया के सरदारों ने बादशा को गुलाम भी गिफ्ट दिये थे शाह जहान को सुंदर इमारत बनाने का इतना शोग था कि उसे अपने दादाजी का यानि के जहांगीर बादशा ने बनाया हुआ महाल तोगर उस जगए अपने मनमुताबित नया महाल बनाया था